तो वर्ल्ड कप की शुरुआत होने में अब ज्यादा वक्त बचा नहीं है। भारतीय टीम अपने आप को पूरी तरीके से तैयारी कर रही है और सभी टीमें जो हैं वो अपने मिडिल ऑर्डर को लेकर के ज्यादा वक्त निकाल रही है कि भाई किसको मौका दें किसको मौका नहीं दे, क्योंकि इस बार का वर्ल्ड कप ऐतिहासिक होगा, the best in the business, जो आपने अब तक नहीं देखा है शायद इस बार वर्ल्ड कप में आपको देखने को मिलेगा। हाई स्कोरिंग मैच दिखेंगे, लो स्कोरिंग मैच दिखेंगे, एंटरटेनिंग वर्ल्ड कप होगा, that is guaranteed, ये मैं आपको कह सकता हूं। लेकिन टीम इंडिया की सबसे ज्यादा परेशानी तो आप इसे नहीं कह देंगे, लेकिन एक्साइटमेंट इस बात को लेकर के है कि भाई आपके पास में ऐसे टैलेंट हैं जो कि PLAYING XI में जगह उनकी बनेगी नहीं बनेगी, क्योंकि एक तरफ आपके पास में SHREYAS IYER हैं जो कि कमाल के बैट्समैन हैं, नो डाउट ओडीआई फॉर्मेट में बहुत जबरदस्त तरीके से उन्हें परफॉर्मेंस करके दिखाया है। दूसरी तरफ आपके पास में SURYA KUMAR YADAV है, the one and only the match winner SURYA KUMAR YADAV। क्या उनकी आपके PLAYING XI में जगह नहीं बनेगी, क्योंकि उन्होंने जिस तरीके से परफॉर्मेंस करके दिखाया है। एंड then आपके ईशान किशन भी है, बाएं हाथ के खब्बू बल्लेबाज, जब भी मौका मिला है उन्होंने डिलीवर करके दिखाया है। एंड uh, मतलब पाकिस्तान के खिलाफ में देखें उनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा। तो इस पर ऑलरेडी हमने चर्चा किया, लेकिन now we will discuss about SHREYAS IYER VS SURYA KUMAR YADAV, क्योंकि ये मुद्दा बहुत ज्यादा पीक पकड़ रहा है कि भाई किसको मौका मिलना चाहिए किसको मौका नहीं मिलना चाहिए। आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपकी नजर में किसको मौका मिलना चाहिए, SURYA KUMAR YADAV या SHREYAS IYER में से किसको मिडिल ऑर्डर पर मौका मिलना चाहिए। अब सवाल इस बात को लेकर के है कि देखिए Iyer is a very very good player, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन क्या अय्यर को आप चार नंबर खिलाना चाहते हैं? अगर आप चार नंबर अय्यर को खिलाना चाहते हैं तो फिर आपको केएल राहुल की बैटिंग में आपको पांच नंबर शिफ्ट करना पड़ेगा, जो कि मुझे लगता है कि शायद पांच नंबर के लिए केएल राहुल से बेहतर विकल्प कोई और हो सकता है। केएल राहुल को चार नंबर अगर रहने दें तो ज्यादा बेहतर होगा। मेरा ये पर्सनल ओपिनियन है। मैं चाहता हूं कि टॉप के जो चार बैट्समैन है उसमें कोई चेंजेस नहीं होने चाहिए। ओपनिंग आप शुभमन गिल के साथ में, ROHIT SHARMA के साथ में करो, तीन नंबर पर विराट कोहली, चार नंबर पर आपके केएल राहुल जो है वो खेलने चाहिए। अब एक पोजीशन पांच नंबर बचता है एंड पांच नंबर को लेकर के फाइट है, और मेरे नजर में शायद पांच नंबर पर आपके लिए SURYA KUMAR YADAV वर्सेस जो आपका चल रहा है भाई SHREYAS IYER। बहुत सारे लोगों को लग रहा है कि SHREYAS IYER, बहुत सारे लोगों को लग रहा है कि नहीं SURYA KUMAR YADAV। आपकी क्या राय है? आप तो अपनी राय जरूर बताइएगा मुझे कि आपके हिसाब से किसको फिट होना चाहिए। लेकिन जो मैं बार बार एक चीज कहता हूं कि भाई अगर आपके टॉप के ये चार बैट्समैन हैं, जहां पर कि शुभमन गिल बैटिंग करेंगे, ROHIT SHARMA बैटिंग करेंगे, देन आपके लिए विराट कोहली बैटिंग करेंगे और you know आपके केएल राहुल बैटिंग करेंगे, तो जनरली आपके जो बैट्समैन हैं वो पांचवें नंबर के वो तीस ओवर के बाद ही आएंगे बल्लेबाजी करने के लिए। जनरली मतलब नौ में से छह मैचेस मान करके चलेंगे तीस ओवर के बाद ही उनकी बैटिंग आई। क्या तब भी आपको लगता है कि तीस ओवर के बाद में SHREYAS IYER VS SURYA KUMAR YADAV के बीच में अगर हम देखें तो SHREYAS IYER ज्यादा आगे निकलते हैं कंसिस्टेंसी, उनके स्ट्राइक रेट एंड उनके एवरेज के मामले में, या जो एक मतलब कहते हैं ना कि भरोसा देते हैं SURYA KUMAR YADAV, उसमें सूर्या आगे निकलते हैं। अगर आप मेरे से ओपिनियन लेंगे नन you know मैं सीधे तौर पर कहूंगा कि भाई मेरे लिए SURYA KUMAR YADAV जो हैं वो बिल्कुल टीम में जगह बनाते हैं। पांच नंबर के लिए मेरे नजर में SURYA KUMAR YADAV जो कि मैच जिता करके आपके लिए जा सकते हैं। ठीक है, रिस्क फैक्टर है, कई बार जिताएंगे कई बार नहीं जिताएंगे, लेकिन जो आपके लिए कंसिस्टेंसी से रन बना रहे हैं वो भी तो मैच नहीं जिता रहे। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। और कम से कम आपको एक ऐसा प्लेयर चाहिए जो कि प्योर मैच विनर हो, जो कि अपने दम पर मैच जिता दे। हालांकि इसमें सबका अपना अपना टेक है, जैसे मैं SURYA KUMAR YADAV के बारे में कह रहा हूं, वैसे आप SHREYAS IYER के बारे में भी कह सकते हैं, क्योंकि अय्यर भी बहुत अच्छे बल्लेबाज है। वैसे जैसे मैं हरभजन सिंह को देख रहा हूं, वो कह रहे हैं कि भाई किसी भी हाल में SURYA KUMAR YADAV आपके ग्यारह में होने चाहिए। मोहम्मद अजहरुद्दीन की आप बात सुनेंगे, वो कहने कि किसी भी हाल में SHREYAS IYER को ग्यारह में होना चाहिए। तो आप दोनों, मतलब आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप दोनों में से किसको पिक करना चाहते हैं PLAYING XI में, वो जरूर बताइएगा। और कहीं ऐसा तो नहीं कि दोनों बाहर बैठ जाएं और ईशान किशन खेलते हुए नजर आए PLAYING XI में, ये भी एक ऑप्शन है। ईशान को भी आप you know small pocket dynamite को आप नहीं भूल सकते हैं, तो वो भी आपके पास में ऑप्शन है। लेकिन अभी आप सिर्फ SHREYAS IYER एंड SURYA KUMAR YADAV के बीच में कंपटीशन को समझिएगा और उसके हिसाब से आप अपनी राय दीजिएगा। आपकी राय बहुत इंपॉर्टेंट है, तो जरूर आप मेरे को बताइएगा और खासियत भी लिखिएगा कि क्यों आप सूर्या को खिलाना चाहते हैं, क्यों आप अय्यर को खिलाना चाहते हैं, और मैं उसे देखना चाहता हूं। तो मिलते हैं एक बार फिर से, till then have a great time, enjoy yourself, और जरूर आप जो है वो चीजों को शेयर जरूर कीजिएगा।